बिना mawa, बिना condensed milk और बिना ही व्हिपिंग क्रीम के आज हम बनाएंगे मटका कुल्फ़ी। सिर्फ एक लीटर दूध से हमारी मटका कुल्फ़ी बनके तैयार हो जाएगी और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और एकदम क्रीमी बनके तैयार होगी। जब मन करे आपका तब आप इसको बना सकते हो और बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाएगी। तो चलो आ जाओ बनाते हैं मटका कुल्फ़ी। सबसे पहले हम बनाएंगे मटका कुल्फ़ी के लिए पाउडर, जिसके लिए लिया है मैंने शक्कर तीस ग्राम। फिर हम इसमें ऐड करेंगे काजू, तो ये काजू लिया है मैंने चालीस ग्राम। फिर हम इसमें ऐड करेंगे बादाम, तो ये भी हमने चालीस ग्राम ही लिया है। पिस्ता लेंगे हम इसमें तीस ग्राम, आप अपने हिसाब से शक्कर कम या ज़्यादा कर सकते हो। इलायची डालेंगे हम इसमें छः से आठ। फिर हम इसमें ऐड करेंगे केसर, तो ये करीब हमने केसर के धागे लिए हैं, चार से पाँच ही लिए होंगे। फिर मैंने इसमें ऐड करूँगी कस्टर्ड पाउडर, तो ये कस्टर्ड पाउडर लिया है मैंने करीब थ्री टेबल स्पून। अब ये सारे इंग्रेडिएंट्स को हम क्या करेंगे, मिक्सी जार में ऐड कर लेंगे। हम इसे मिक्सी जार में इसलिए कराएं क्योंकि अभी हम इसको पीसेंगे। तो हमें इसको कितना पीसना है ये मैं आपको बताऊंगी। हमें एकदम बारीक नहीं पीसना है इसको, हमें थोड़ा सा इसको खड़ा खड़ा अच्छे तरीके से पीसना है। मिक्सी में हमें ज़्यादा से ज़्यादा इसको दो से तीन मिनट तक ही चलाना है, एकदम हमें पाउडर टाइप का भी नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा पाउडर हमारा होना चाहिए, कुछ इस टाइप का, जिसमें जो बादाम है और जो काजू है वो थोड़े से हम जब कुल्फ़ी बनाएंगे तो उसमें मुंह में आने चाहिए। अब इसको आप एक एयर टाइट कंटेनर में भी रख सकते हैं और इसको आप स्टोर कर सकते हैं करीब दो से तीन महीने तक। जब भी आपका मन करे आप इसको जिस तरीके से मैं बताऊंगी वैसे ही आपको इसको बना लेना है और जब मन करे तब इसको खा जाइए। अब एक गैस पे हम चढ़ाएंगे भगोनी, जिसमें हमने इसमें ऐड करा है पानी। पानी हमने इसलिए ऐड करा है क्योंकि अभी जो हम इसमें दूध डालेंगे वो हमारा जले ना। दूध मैंने लिया है करीब एक लीटर और जो ये दूध है ये पहले से ही गर्म है और इसकी जो मलाई है वो मैंने पहले से ही साइड में निकाल ली थी। अब इसको हम क्या करेंगे, इस दूध को अच्छे से हम एक बार उबाल आने देंगे। जैसे ही इसमें उबाल आ जाएगा उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे हमारी ice cream बनाना। दूध जो है वो अच्छी तरीके से उबल गया है। अब हम क्या करेंगे, दूध को अच्छे से हम इसको चलाएंगे कुछ इस टाइप से, आपको बिल्कुल भी हाथ नहीं रुकाना है। धीरे धीरे आपको दूध को पकाना है और करीब इतना पकाना है कि जो हमारा एक लीटर दूध था वो करीब आधा लीटर हो जाए, कुछ इस टाइप से। देखिए दूध अच्छी तरीके से हमारा आधा हो चुका है। अब हम इस स्टेज पे ऐड करेंगे केसर, तो ये करीब मैंने केसर के धागे लिए हैं, छः से सात होंगे, और इसको भी हम अच्छे से इसमें मिला लेंगे। दूध को हम साइड में रख देंगे और फ्लेम जो है वो एकदम लो कर देंगे। अभी जो हमने कुल्फ़ी का पाउडर बनाया था उसमें से हम क्या करेंगे, थ्री टेबलस्पून कुल्फ़ी का पाउडर निकाल लेंगे। अगर आपको ज़्यादा बनानी हो तो आप इसमें ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। और क्या करेंगे, हम इसमें एक कप दूध ऐड करेंगे। दूध ऐड करके हमें इसको अच्छे से एकदम मिला लेना है और बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। अगर आपको मिक्स करने के बाद लगे कि कुल्फ़ी का पाउडर कम है, इतने में नहीं होगा, तो आप इसमें और भी कुल्फ़ी का पाउडर ऐड कर सकते हैं। और देखिए कुछ इस टाइप से एकदम बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। अब हम क्या करेंगे, जो हमने अभी दूध गर्म किया था उसमें हम हाथों से एक साइड से चलाते रहेंगे और जो हमने कुल्फ़ी का भी मिश्रण बनाया था वो हम इसमें डालते रहेंगे और इसे एकदम हमें धीरे हाथ से चलाते रहना है।
जो हमारे उसमें बच गया होगा उसमें आपको थोड़ा सा इसमें पानी ऐड भी कर सकते हो या फिर दूध ऐड करके इसको वापस आप भगोनी में डाल सकते हो। 10 मिनट तक आपको इसको अच्छे से चलाना है और 10 मिनट बाद जो हमारी जो कुल्फ़ी है वो एकदम गाढ़ी होकर तैयार हो जाएगी। बाज़ार में भी ऐसी मटका कुल्फ़ी बहुत मिलती है, पर उसमें शुद्धता नहीं होती है। हम घर में बच्चों को बना के खिलाएंगे तो एकदम घर का टेस्ट रहेगा और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी। सारे बच्चे एकदम मांगते रह जाएंगे। देखिए 10 मिनट हो चुके हैं और ये अच्छी तरीके से पक चुकी है। अब क्या करेंगे हम, जो गैस की फ्लेम है उसको हम एकदम बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। जैसे ही एकदम रूम टेम्परेचर में आ जाएगी वैसे आपको इसको हैंड ब्लेंडर से ऐसे आपको मिक्स कर लेना है। अगर आपके पास ये भी नहीं है तो आप इसको मिक्सी में भी फेंट सकते हैं। और अगर आपको मिक्सी में भी नहीं फेंटना है तो आप क्या करिए, इसको ऐसे ही ग्लास में डालिए और इसको जमा दीजिए। लेकिन क्या होता है, जब हम इसको फेंट लेते हैं अच्छे से तो बहुत ही क्रीमी सा टेक्सचर आता है। ये देखिए मैंने पाँच से दस मिनट तक इसको अच्छे से फेंट लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम मटकों में डालेंगे। तो ये मेरे पास पहले से ही मटके रखे हुए थे घर में। अगर आपके पास ये वाले मटके नहीं हो तो आप इसको कुल्हड़ में भी डाल सकते हैं। जो हमने अभी ice cream फेंटी थी उसको हमें सारे को हमें मटकों में डाल देना है अच्छी तरीके से। अगर आपके पास कुल्हड़ नहीं हो तो मैं उसका तरीका भी बताऊंगी कि आप बिना कुल्हड़ के भी इसको कैसे जमा सकते हो। ये देखिए मैंने इसको अच्छी तरीके से डाल दिया है। ऊपर से मैं इसमें थोड़ा सा पिस्ता डालूंगी, बहुत ही अच्छा जब हम इसको खाएंगे तो एकदम टेस्ट बहुत ही टेस्टी आएगा। ऊपर से हम इसमें ऐड करेंगे केसर के धागे, एक या दो आप इसमें केसर के धागे डाल दीजिए और इसको बंद करके हम इसको फ्रीज़र कर देंगे करीब छः से सात घंटे के लिए। अगर आपके पास कुल्हड़ नहीं हो तो आपको क्या करना है, स्टील का ग्लास तो होगा घर में, स्टील के ग्लास में आप इसको डाल दीजिए। आप देख रहे हो ना हमारी जो ice cream का कलर और एकदम बाज़ार जैसा आया है, इसका टेस्ट भी बहुत ही टेस्टी आया था। हमारे घर में तो सब बच्चों ने खाया था और सबने बार बार बोला कि मम्मी एक काम करा करो, आप तो इसको रोज़ बना दिया करो, हम बाज़ार से लेके ही नहीं आएंगे। और इसको हमें क्या करना है, जिसमें हम गर्म करने वाला जो पेपर होता है वॉयल पेपर, उसको हम ढक के उसको भी हम फ्रीज़र कर देंगे छः से सात घंटे के लिए। और ये देखिए बन के तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा यमी मटका कुल्फ़ी। आप देख रहे हो ना कितनी टेस्टी बनी है ये। और अब हम ग्लास वाली भी चेक कर लेते हैं कैसी है। ये देखिए ग्लास वाली भी एकदम परफेक्ट जमी हुई है, बहुत ही टेस्टी और एकदम क्रीमी सा इसका टेक्सचर आया है, एकदम बाज़ार वाला टेस्ट और दिखने भी एकदम बाज़ार जैसी, कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि कहाँ से बनी हुई है। और आप देख रहे हो ना कितनी ज़्यादा क्रीमी है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट भी है। देखिए आराम से कट रही है, कोई ज़्यादा झंझट नहीं है और बहुत ही झटपट बन के ये तैयार हो गई है। है ना एकदम सॉफ्ट। तो आप इसको बनाओगे तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करना।